एक मिनट 38 सेकंड के इस वीडियो ने सोशल मीडिया पर संसनी मचा दी है नीम के पेड़ की पत्ली सी डाल पर एक औरत नमाज अदा कर रही है नीचे पूरा गाहूं से टक-टकी लगाए देख रहा है लेकिन वीडियो में नजर आ रही ये औरत मानोहरबाद से बेखबर अपनी नमाज पढ़ रही है वीडियो देखने वालों का मुख खुला है और आखे फटी हुई है जंता सोच में पढ़ गई है कि हरा दुपटा ओड है और गुलावी रंगा सूथ पहने ये महिला आखे पेड़ की डाल पर नमाज क्यों पढ़ रही है बताया जा रहा है कि ये कहानी उत्तरप्रदेश के जौनपुर जिले के केरा कट गाउं की है तावा है कि ये औरत पेड़ पर बिना किसी सहारे के चरती है पटली डाल पर पूरी नमाज पढ़ती है और नमाज अदा करके चली जाती है कब आती है और कहां जाती है कोई नहीं जानता हैरान करता है गाउंवालों का ये दावा कि इस औरत को ना तो किसी ने पेड़ पर चड़ते देखा है और ना उतरते सोहे, आरिफ, जमशे, आकिब और शाहिद जैसे एवीपी न्यूस के कई दर्शक वाइरल हो रहे है इस वीडियो का सच जानना चाहते हैं हम इस वीडियो की हकिकत जानने में जुट जाएगे परताल में क्या मिला ये सामने आएगा लेकिन उससे पहले हम आपको विस्तार से बताते हैं कि 1 मिलट और 30 सेकंड के इस वीडियो में क्या क्या हो रहा है वीडियो शुरू होता है तो पहले फ्रेम में एक तरफ औरते खड़ी दिख रही हैं और दूसरी तरफ बच्चे महिला को नजदीक से दिखाना शुरू करता है महिला खड़ी है और उसका मूँ सामने की तरफ है 40 सेकंड बार वो हरत सजदे में जुकती है और फिर बैट कर सजदा करती है एक बार और फिर ये दूसरी बार एक मिनट बारा सेकंड बार वो डाल पर दोबारा खड़ी हो जाती है उसके बाद वो फिर सजदे में जुकती है और फिर बैट कर सजदा करती है यही पर एक मिनट 38 सेकंड का ये वीडियो खत्म हो जाता है इस वीडियो को देखकर हैरानी इसलिए है क्योंकि नीम का पुराना पेड़ 40-60 फिट उचा होता है इस पेड़ की उचाई अंदाजे से 20-25 फिट के बीच फो सकती है इतनी उचाई पर पतली सी डाल पर बिना किसी को दिखे ये महिला कैसे पहुँची मुश्किल से तो पैरों की जगा वाली गोल डाल पर संतुलन कैसे बना रही है महिला बिना किसी सहारे के उस जाल पर उट बैट कैसे रही है नमाज अदा करने के लिए उसने पेड़ की डाल को ही क्यों चुना एक दिन में पांच वक्त की नमाज होती है क्या ये औरत पांचों वक्त की नमाज पेड़ पर ही अदा करती है आखिर ये कैसे मुम्किन है कि महिला को पूरे गाउं में किसी ने न तो पेड़ पर चारते देखा और नहीं उतरते देखा तब जब की नमाज अदा करती है